Hello A, hello B, hello A B C. Okay, आज जो हमारा टॉपिक है ना वो variables है और इसमें हम लोग ना ऐसे ही पुकारने वाले हैं अपनी पूरी वैल्यूज़ को, चाहे वो वैल्यूज़ न्यूमेरिकल हो, कैरेक्टर बेस्ड हो या किसी भी तरह की वैल्यूज़ हो। तो आज की जो स्टोरी है ना वो variables के ऊपर बनी हुई है। आखिर वेरिएबल होती क्या है? तो देखो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा इंट्रो रखा हुआ है कि a Python variable is a symbolic name, है ना। जैसे आपको किसी नाम से पुकारा जाता है ना, आपको किस नेम से, जैसे मेरे को ना vikash नाम से पुकारा जाता है। vikash एक नेम है, ठीक है ना, लेकिन vikash का एक्शन डिफरेंट है। मैं आपको Python पढ़ा रहा हूँ, मैं एज अ टीचर काफ़ी जगह पे स्टडी करा रहा हूँ। ओके, तो मैटर क्या हो रहा है इन सब बातों में कि आपका एक नेम है लेकिन आपका एक्शन डिफरेंट डिफरेंट है। आपका भी कुछ नाम होगा, राजू, मुन्नू। तो इस तरीके से वो जो नेम है ना वो एक आपकी आइडेंटिफिकेशन है, लेकिन उसके अंदर की जो एक्शन है वो डिफरेंट है। ओके, तो वेरिएबल भी ना ऐसे ही काम करता है। ये एक तरह की ना आप यूँ कह सकते हो कि अगर एक बार वेरिएबल को हम असाइन कर देते हैं तो आप इसको उस नेम से कहीं पर भी कुछ भी मैसेज डिस्प्ले करा सकते हो। उससे आप उस एक्शन से रिलेटेड मान के चलो। vikash, इसका काम क्या है? टीचिंग कराना, है ना। रवीश, इसका काम क्या है? न्यूज़ एंकरिंग करना। ओके, उसी तरीके से अगर मैं किसी डिफरेंट लोगों की बात करूं, मिस्टर राजेश, इनका क्या काम है? सॉफ्टवेयर डेवलप करना। तो अब देखो ये तीन अलग अलग वेरिएबल, vikash, अगर मैं vikash को रिफर रेफर करता हूं तो वो क्या करेगा? टीचिंग कराएगा। अगर मैं रवीश को रेफर करता हूं तो वो क्या कराएगा? न्यूज़ एंकरिंग करेगा। अगर राजेश को मैं रेफर करता हूं तो वो क्या करेगा? सॉफ्टवेयर डेवलप करेगा। ओके, तो ऐसी ही कुछ variables की टॉपिक यहाँ पे मैनेज होती है कि आप variables के अंदर कुछ भी डिफाइन कर दो, वो variables का काम वो फिक्स हो जाता है, है ना। ओके, जैसे देखो अपने केसेस में मैंने एग्जाम्पल रखा है a is equal to ten, मतलब a नाम का एक वेरिएबल है, a एक नेम है, एक क्या है? नेम है। इसको हम लोग नेम को यहाँ पे वेरिएबल बोले, है ना, कि इसकी इसके अंदर जो वैल्यू है ना वो कितनी है? टेन है। इसके अंदर क्या है वैल्यू? टेन है। तो ये a ना न्यूमेरिक बेस्ड वैल्यू बन के रेडी हो गया। ये वेरिएबल किस तरह का है? न्यूमेरिक बेस्ड वेरिएबल है, है ना। तो इन चीज़ों को हम लोग यहाँ पे कवर करते हैं। इस तरीके से ही आप कुछ भी नेम डिफाइन कर सकते हो, आपको जो मन करे वो नाम डिफाइन कर सकते हो, ठीक है ना। कुछ इसमें लिमिटेशन है जिस नाम को आप नहीं डिफाइन कर सकते हो, जो ऑलरेडी Python अपने अंदर रिजर्व करके रखा है, तो जाहिर सी बात है फिर उसे तो आप नाम नहीं रख पाओगे। लेकिन एक कॉमनली अब ए है, बी है, एक्स वाई जेड है, ए बी सी है, निक्की है, बिक्की है, राजेश है, ये सब कोई भी नाम आप डिफाइन कर सकते हो। ओके, धीरे धीरे मैं इन चीज़ों के बारे में भी बताऊंगा कि कैसे आप डिफाइन करोगे। तो ये variables की पार्ट हो गई। अभी देखो ऐसे ना प्रैक्टिकल इसको समझते हैं तो चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी, है ना, आपको भी समझ में आएंगे। आप भी मेरे साथ एकदम प्रैक्टिकल करना स्टार्ट करो, चीज़ें एकदम समझ में आएंगी। जहाँ पे भी दिक्कत है ना, वीडियो को पॉज कर लो थोड़ा सा, सीखना है ना, मैटर तो है सीखने का, तो सीखना है तो भाई थोड़ा सा तो मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा सा तो टाइम देना पड़ेगा, तभी तो क्रांति आएगी। ओके, तो सबसे पहले अपन लोग पाइचार्म में आ जाते हैं और एक नई फाइल्स यहाँ पे बना डालते हैं। कैसे, राइट क्लिक करो, सिंपल तरीका मैं बता रहा हूँ, और यहाँ से न्यू पे क्लिक कर लो। एंड न्यू पे क्लिक करने के बाद फाइल पे क्लिक करना है या Python फाइल पे क्लिक करना है। चलो Python फाइल पे ही मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, एक वी ए आर वेर नाम का एक हम लोग फाइल्स बना के एंटर करते हैं। तो आप देखो एक blank file var dot P Y नाम का बन के रेडी हो गया है ना। अब चीज़ें धीरे धीरे आसानी से चेक करते हैं कि काम ये हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक वैल्यू लगाते हैं a is equal to thirty. Okay, तो ए नाम का एक वेरिएबल बनाया, एक नाम एक वेरिएबल मैं बना लेता हूँ, मान के चलो विक्की नाम का, V I K K Y, Vicky is equal to forty. Okay, और एक वेरिएबल मैं बना लेता हूँ एक्स वाई जेड नाम का, ठीक है ना, नाम आप कुछ भी रख सकते हो, और उसका मैं पावर रख देता हूँ एक एग्जाम्पल्स में एक्स वाई जेड के अंदर हाय बच्चों, मैंने ये लिख दिया। ओके, चीज़ें देखो अभी क्लियर है ना। अभी देखो तीनों का तीन एक्शन है। मैं बोलूँगा ए वो अपनी थर्टी वैल्यू दिखाएगा, विकी फोर्टी दिखाएगा, एक्स वाई जेड हाय बच्चों ये वैल्यू प्रिंट करेगा। ओके, अभी ये तीनों को ना हम लोग मैनेज करते हैं। तो देखो मैटर क्या है, एक वेरिएबल है, विकी एक वेरिएबल है, एक्स वाई जेड एक वेरिएबल है, ऐसे आप कुछ भी वेरिएबल रख सकते हो, ठीक है। सिर्फ रिजर्व वेरिएबल को ध्यान में रखना है, वो चीज़ें आपको ऑटोमेटिक Python आपको बताएंगे कि ये चीज़ें रिजर्व्ड है, है ना, वहाँ पे एरर शो करेगा। आगे आपके आप जैसे जैसे आगे बढ़ोगे ना वो चीज़ें एकदम क्लियर होती चली जाएंगी। चैप्टर्स में आपको ऐसी चीज़ें मिलने वाली है जिससे आपको आइडिया लगेगा भाई ये चीज़ नहीं मानना है, ठीक है ना। तो ज़्यादा बर्डन नहीं लेना है माइंड पे, माइंड को एकदम क्लियर रखना है और चीज़ों को आसानी से सीखना है। आसान जब लगेगा तभी आपको इंटरेस्ट, मज़ा आएगा इसको सीखने में, और मैं बिल्कुल आसान तरीके से सिखाऊंगा, आप टेंशन फ्री रहो इसके लिए। ओके, तो मैं एक बार एक्शन रन कराता हूँ विकी का। कैसे, प्रिंट, प्रिंट मैंने बताया ना पिछली class, भूलना नहीं, एकदम सबको याद रखना है properly. Print and Vicky, print से क्या होगा, विक्की का पूरा मैसेज प्रिंट होगा, दुनिया को दिखेगा, है ना। तो प्रिंट, सॉरी, यहाँ पे अपने को ना वेरिएबल में डबल इन्वर्टेड कॉमा डालने की जरूरत नहीं है, एकदम कॉमन तरीके इसको इसको मैनेज करना है। V I K K Y Vicky, एंड अब इसको रन कराना है, फर्स्ट टाइम रन कराओगे तो यहाँ देखो हेलो पहले से खुल के बैठा हुआ है, तो भाई हमें इसे फर्स्ट टाइम रन कराना है, तो राइट क्लिक कर लो इसके ऊपर और एक बार कर लो रन वेयर। नाउ देखो विक्की के अंदर की जो वैल्यूज़ है ना वो प्रिंट हो गई। विक्की बोलते हैं फोर्टी, फोर्टी मार दिया मेरे ऊपर। ओके चलो अब मैं फिर से एक बार प्रिंट कराता हूँ। प्रिंट, मैं कहता हूँ print X Y Z, X Y Z तुम अपनी एक्शन मेरे को दिखाओ। तो जैसे हम यहाँ पे रन करेंगे ये कहता है लो हाय बच्चों। ओके अगर मैं उसी तरीके से करता हूँ प्रिंट ए, ए तुम अपनी एक्शन दिखाओ, तो ये तुरंत मेरे ऊपर चिपका डाला थर्टी, ले भाई थर्टी। ओके मतलब मैटर क्या है कि ना variables बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब अपने नेम के हिसाब से अपनी एक्शन दिखा रहे हैं, जिसका जो नाम है, जिसके अंदर जो एक्शन डाला गया है, जिन्होंने जिस चीज़ की पढ़ाई की वो चीज़ ही वो यहाँ पे कवर करके दिखा रहा है, मेरे ऊपर चिपका रहा है, है ना। अब आप पंडित से पूछोगे कि भाई Python सिखाओ तो वो तो नहीं बताएगा, वो तो मंत्रोच्चारण करेगा। अब मेरे से आप पूछोगे तो भाई मैं Python सिखा पाऊंगा, मैं टीचिंग करा पाऊंगा। ऐसे ही सबकी अपनी अपनी एक एक्शन होती है, ठीक है ना। यहाँ पे एक्शन डिफाइन करना हमारा काम है, हम लोग इस पूरी Python के ना किंग है, याद रखना। तो अपने हिसाब से हम लोग अपनी शहर बनाएंगे और राज करेंगे। क्लियर है? तो चलो राज करने का तो टाइम आ चुका है। अभी देखो ये चीज़ें तो अपनी क्लियर हो गई है ना, print Vicky, print X Y Z, print A. तो अब देखो अपने तरीके से भी ना हम लोग थोड़ी सी प्रिंटिंग की लेवल को कवर करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे एक साथ मल्टीपल वेरिएबल को प्रिंट कराते हैं। अपने को प्रिंट करना है ए कामा विकी। अगर डबल वेरिएबल एक साथ प्रिंट करना है तो एंटर करो, सॉरी ये लिखने के बाद आपको क्या करना है, रन करना है, है ना, ध्यान देना। तो देखो तीस, थर्टी एंड फोर्टी दोनों प्रिंट कर दिया। ए में थर्टी है तो ये थर्टी प्रिंट कर दिया, एंड विकी में फोर्टी है तो फोर्टी प्रिंट किया। अपने को मन है कि हाई बच्चों पे प्रिंट हो जाए तो क्या करोगे, X Y Z comma X Y Z लगा के प्रिंट करो। तो देखो थर्टी फोर्टी एंड हाई बच्चों। ओके चीज़ एकदम प्रॉपरली कवर हो रही है। अब मान के चलो अपना कुछ ऐसा है कि देखो सब ना एक पर्टिकुलर जगह पे जाके सेव होता है ना, एक पर्टिकुलर जगह पे जाके सेव होता है सारी चीज़ें। तो रीज़न क्या है कि मान के चलो अगर कोई आपके पास आया, ठीक है ना, तो आप उसको बैठने के लिए एक जगह देते हो, एक चेयर देते हो। सपोज मान के चलो आपके पास ना आपके घर में पांच चेयर है, तो chair one, chair two, chair three, chair four, chair five.
तो उसी तरीके से Python में भी जब आप अपनी शहर बसाओगे तो वहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे चेयर्स बनाने होंगे। तो Python ना बहुत सा चेयर बना के रखा हुआ है, ठीक है ना, अपने को बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये सारी चीज़ें मैनेज करके रखा हुआ है, है ना। आप किंग हो यहाँ के, याद रखना बस। तो अपने को ना ये देखना है कि भाई ए जो है ये कौन से चेयर पे बैठ गया है, विक्की कौन से चेयर पे बैठा है, तो इसकी ना वो नंबर दिखाएगी, इसकी वो आईडी दिखाएगी। तो इसको देखने के लिए अपने को करना क्या है, अपने को लिखना है प्रिंट, और मैं कहता हूं कि मुझे आईडी दिखाओ, किसकी, ए की आईडी दिखाओ, है ना। एंड यहां पे जैसे मैं रन करता हूं तो देखो ये ए का ना चेयर का नंबर दिखाता है, भाई इतनी चेयर है, मतलब ए जो है ना वो कौन से चेयर पे बैठा हुआ है, two six three five eight one eight five nine nine five six eight. सोचो कि कितनी चेयर होंगी, मतलब आप सच में किंग हो यहाँ के, काफ़ी अनलिमिटेड इनकम है आपके पास भाई। तो इतनी ज़्यादा मतलब ये इसकी आईडी शो करा रहा है। उसी तरीके से चलो विक्की की भी आईडी देख लेते हैं, भाई तू कहाँ बैठा हुआ है। तो प्रिंट कैसे मैं चेक करूँगा, ब्रैक ब्रैकेट के अंदर, इसको ना हम लोग पैरेंथेसिस ब्रैकेट भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पैरेंथेसिस ब्रैकेट। सो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं आईडी, और आईडी के अंदर अपन लोग किसकी डिटेल्स निकालनी है, विक्की, तू कहाँ बैठा हुआ है भाई दिखा। तो विक्की लिख के जैसे अपन लोग रन करेंगे ना, देखो इसकी भी आईडी दिखा रहे कि भाई तो इस जगह पे बैठा हुआ है, इसकी लोकेशन, इसकी जो चेयर की नंबर है ना वो शो कर रहा है। उसी तरीके से आपको जिसकी भी देखनी है। अब देखो मैं ना ऐसा एक चीज़ दिखाता हूँ एक यहाँ पे कि भाई मेरा कंसर्न है कि ए की भी वैल्यू थर्टी है और मैंने एक लेता हूँ बी, बी बराबर थर्टी, ओके। अब देखो हमने ए का चेयर तो चेक कर लिया है ना, अब देखो दोनों का तो वैल्यू एक ही है, दोनों का काम क्या एक ही है भाई, ए भी थर्टी है बी भी थर्टी है, है ना। तो मैटर क्या है, ऐसे सिचुएशन में Python कहता है या हमारी दुनिया कहती है, Python आपकी दुनिया हुई, हम लोगों की दुनिया कहती है ऐसे सिचुएशन में कि देखो ए भी थर्टी है बी भी थर्टी है, तो चेयर चार बर्बाद करके क्या करेंगे, एक ही चेयर पे दोनों को बैठा देते हैं, है ना, दोनों का काम तो एक ही चेयर से हो जाएगा, है ना। ए का भी थर्टी है बी का भी थर्टी है, तो देखो अभी ए का हमने जब आईडी चेक किया तो क्या शो किया, देखो एकदम एज It Is. अभी हम लोग एक बार बी की आईडी चेक कर लेते हैं, कैसे, प्रिंट आईडी ऑफ बी। अब मेरे को ना दोनों की आईडी सेम दिखनी चाहिए, है ना। तो एक बार फिर से रन कराते हैं एंड चेक करते हैं। देखो दोनों की आईडी सेम है, ए भी बराबर थर्टी एंड बी बराबर भी थर्टी। तो दोनों को ना एक ही आईडी पे बैठा दिया गया है, एक ही चेयर पे बैठा दिया गया है कि देखो भाई दोनों एक हो, एक ही चेयर पे बैठो, चेयर को बर्बाद मत करो, है ना। अपने को तो काफ़ी ज़बरदस्त दुनिया बनानी है ना, तो ऐसे सिचुएशन में अपने को चेयर को बर्बाद नहीं करना है, एक ही काम के बंदे हो भाई। सी भी मान लेते हैं, चलो एक और बंदा आया, उसको भी मैंने सी दे दिया, सी इज इक्वल टू, उसको मैंने थर्टी ही दे दिया। अब अगर हम प्रिंट सी करते हैं, प्रिंट की भी चेयर मतलब सी की भी चेयर चेक करते हैं कि भाई तू कहाँ बैठा है, सी कहाँ बैठा हुआ है, तो सी की भी आईडी अगर आप चेक करोगे तो वो भी दिखेगा अपने को कहाँ पे बैठा हुआ है, ये ये भी सेम चेयर पे बैठा हुआ है। एक बार फिर से इसको रन कराते हैं, देखो तो ये भी अपना सेम चेयर पे बैठा हुआ है, है ना। तो 76, 76, 76, देखो इसकी पूरी तीनों की ना सेम चीज़ें यहाँ पे शो कर रही है, मतलब इतनी ज़्यादा क्लैरिटी, और हमारे ना काम को बचाता है, हमारे समय को बचाता है। प्लस Python सीखने का यही प्लस पॉइंट है कि हमारा ना एक वैल्यू अलग-अलग नाम से जाना जा रहा है, लेकिन सबका चेयर सेम बन के सेम करके रखा हुआ है। ये क्या कर रहा है, अपनी जगह को कम से कम यूज़ कर रहा है, है ना। इसलिए ना Python की जो बनी programming होती है ना काफ़ी ज़्यादा फास्ट होती है। Python से बनी जो सॉफ्टवेयर्स होती है ना बहुत ही अच्छी और फास्ट बनती है। इसलिए Python काफ़ी ज़्यादा रिकमेंडेड होता है कि Python के हीरो बनो, Python के किंग बनो, है ना। तो आई थिंक कि आपको ये चीज़ें क्लियर हुई होंगी, है ना। अब देखो variables को एक और तरीके से हम लोग मान सकते हैं। variables को आपने ज़रूरी नहीं है कि ये नेम में आप स्मॉल लेटर ही यूज़ करो। अब देखो काफ़ी सारा ऐसा कन्फ्यूजन्स है, ठीक है। तो हम लोग ना variables को अलग-अलग तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं। चलो मैं ये सब फ़िलहाल हटा देता हूँ, है ना। मुझे इतनी चीज़ें अभी नहीं चाहिए, थोड़ी बहुत चीज़ों को मैं रखता हूँ आपके लिए। ओके, थोड़ी बहुत चीज़ों को मैं रख रहा हूँ, है ना। अपन लोग मान के चलो यहाँ पे ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, अपने को ना कैपिटल लेटर भी यूज़ करना है तो हम ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं ना। आ, एक ही एग्जाम्पल में हम लोग नाम यूज़ कर सकते हैं Ricky, R capital I K K Y, है ना, रिकी अंडरस्कोर नेम, ये भी यूज़ कर सकते हैं। याद रखना डैश मत डालना, डैश क्या होता है, वो हाइफन डैश जो बीच में होता है वो वाला ऑप्शन नहीं, अंडरस्कोर ना नीचे होता है ना। तो देखो ऐसे करके रिकी अंडरस्कोर नेम इस तरह से भी आप मान सकते हो या रिक्की भी लिख सकते हो, लेकिन याद रखें। अब देखो रिक्की का नेम, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, जब भी अपने को वेल मतलब शब्द वाली कैरेक्टर कैरेक्टर वाली चीज़ों को लिखना है तो उसको डबल इन्वर्टेड कामा या सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखेंगे, है ना। अभी जैसे मैं आप लिखता हूँ यहाँ पे रिक्की का नाम, तो मैं यहाँ लिखता हूँ Ricky Kumar Singh, S I N G H, okay. अब मैं यहाँ पे कहता हूँ कि प्रिंट करो रिक्की का नेम। हमने क्या वेरिएबल माना, आर कैपिटल है, तो वैसे ही मैं लिखूंगा R I K K Y Ricky underscore name, okay. अब देखो चीज़ें क्लियर हैं। एक बार मैं फिर से प्रिंट करता हूँ, इसको रन कराता हूँ, तो रिक्की कुमार सिंह, है ना। तो आप ऐसे भी variables को मान सकते हो या आप ऐसे भी variables को मान सकते हो। अंडरस्कोर मैंने यहाँ पे लिखा बी कैपिटल में B A B L I Babli and is equal to मैंने यहाँ पे डाला hey this is Babli here, okay. तो देखो अंडरस्कोर से भी आप इसे डिफाइन कर सकते हो। याद रखिएगा ये मैंने माइनस डैश या हाइफन जो भी आप बोलते हो वो, वो चीज़ें यहाँ नहीं है, ये अंडरस्कोर है, मतलब एकदम नीचे में है। अंडरस्कोर मिल जाएगा आपको आपके सिस्टम्स में। शिफ्ट के साथ ना आप हाइफन वाला बटन दबाइएगा शिफ्ट के साथ, तो देखो नीचे वाला अंडरस्कोर आएगा, अंडरस्कोर काम करता है। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि print underscore Babli, sorry B मैंने कैपिटल यूज़ किया है ना, तो अपने को वही लिखना है, B A B L I Babli. और मैं जैसे यहाँ पे इसको भी रन करता हूँ तो उसके अंदर का data hey this is Babli here print हो जाएगा, है ना। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने variables की स्टोरी को कवर किया। आपने ये देख लिया कि हम लोग कैसे अलग-अलग लोगों का नाम डिफाइन कर सकते हैं, उनको काम कैसे दे सकते हैं ना, और variables की और चीज़ों को कैसे कवर किया जा सकता है। कोई भी इश्यूज़ है ना, कोई भी डाउट्स है ना, कमेंट करो ना भाई, मैं बिल्कुल बैठा हूँ कमेंट देखने के लिए। सारे लोगों का कमेंट्स का मैं रिप्लाई करूँगा। तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो और इस स्टोरी को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। और सब्सक्राइब नहीं किए हो तो भाई सब्सक्राइब भी कर लो, वीडियोस पसंद है तो लाइक भी करो। Thank you.